Hello children, A Trip To Japan lesson Unit 4B से जो ये प्रोज हमने पिछले वीडियो पढ़ा, आज हम लोग उसका वर्ड मीनिंग देखते हैं और Question Answer देखते हैं। चलिए शुरू करते हैं। वॉल वॉल्केनिक माउंटेन यानी ज्वालामुखीय पर्वत, सुनामी यानी समुद्री हलचल जो सुनामी आती है उससे, अग्रीड स्वीकार किया, विजिट मतलब जाना कहीं, घूमना या निरीक्षण करना, ओकेजन अवसर, आइलैंड द्वीप या आइलैंड्स एस लगा हुआ है तो द्वीपों, कनेक्टेड जुड़ा हुआ, रिक्वेस्टेड मतलब आग्रह करना, लर्निंग सीख रहे या सीख रहा है, एक्टिविटी क्रियाकलाप या गतिविधि, आस्क्ड पूछा, फेमस प्रसिद्ध, रिप्लाइड उत्तर दिया, इंडस्ट्रीज उद्योग या कल कारखाने, स्टैब्लिश स्थापित करना, वेरियस बहुत सारे, टेक्नोलॉजी मतलब तकनीक या प्रौद्योगिकी, एडवांस्ड यानी विकसित या अग्रणी, इलेक्ट्रॉनिक गुड्स विद्युतीय वस्तुएँ या विद्युत की शक्ति से चलने वाली वस्तुएँ, या जैसे बैटरी से ही अगर हम कुछ चलाते हैं तो फिर बैटरी डिस्चार्ज भी होता है, उससे विद्युत से फिर चार्ज करते हैं, विद्युत यानी बिजली। तो वैसे ही हमने बुलेट ट्रेन्स के बारे में पढ़ा था जब पोएम में जापान के, और यहाँ भी इस चैप्टर में भी देखिए बुलेट ट्रेन बने हुए हैं, तो जापानी लोग इसमें बहुत आगे थे बुलेट ट्रेन बनाने में। तो चाहे ये ट्रेन हो या जितने भी इलेक्ट्रॉनिक सामान है जो बिजली की शक्ति के द्वारा चलते हैं, तो इन्हें इलेक्ट्रॉनिक गुड्स कहते हैं। और जापान इसमें बहुत अग्रणी हम लोग पढ़ रहे हैं। हेल्दी मतलब स्वस्थ या स्वास्थ्य, पीपल माने लोग, कॉन्शियस जागरूक या जो बहुत सतर्क रहते हैं, ऑर्गेनिक मतलब जैविक या जो प्राकृतिक रूप से उपजा हो, माने वैसे अनाज या अन्न जो बिना खाद के हों, नेचुरल हो, नेचुरली जो उपजे हों या जैविक, इन्हें ही कहते हैं ऑर्गेनिक। ग्रेन्स मतलब अन्न या अनाज, बैलेंस माने संतुलित, डाइट माने आहार या भोजन जो हम करते हैं, प्रोग्रेस प्रगति, रैपिडली तेजी से, लेबोरियस परिश्रमी, हार्ड वर्किंग माने बहुत कड़ी मेहनत करने वाला, प्रेशियस मतलब कीमती, फेवरेट पसंदीदा, सायोनारा यानी विदाई लेना, टीवी सीरियल्स यानी टीवी के धारावाहिक, और इनोवेटिव मतलब नए विचार या नए आइडियाज़, नवाचार भी जिसे कहते हैं। ये तो हो गया आपका वर्ड मीनिंग। अब हम लोग Question Answer पे आते हैं A Trip, A Trip To Japan इस लेसन के। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, Why is Japan so famous in the world? Japan विश्व में इतना प्रसिद्ध क्यों है? श्वेता ने यह प्रश्न किया था अंकल से, तो इसका आंसर हो ऐसे हम लिखेंगे, Japan is famous for industries, full stop. Their technology is advanced, full stop. Their electronic goods are used all over the world, full stop. इस तरह तीन फुल स्टॉप्स यानी तीन सेंटेंसेस इसके आंसर है। थोड़े लंबे हैं लेकिन हो जाएगा याद, क्योंकि आप तीनों के बारे में अच्छे से समझ चुके हो। Question number two, why are the people of Japan so healthy? Japan के लोग इतने हेल्दी या स्वस्थ कैसे हैं या क्यों हैं? इसका उत्तर देखिए, people of Japan are very health conscious, full stop. They like to take organic grains and balance diet, full stop. ये दो पंक्ति के का, का उत्तर है। Question number three, what are the computer games developed in Japan? Japan में बने कंप्यूटर गेम्स कौन कौन से हैं? क्वेश्चन नंबर थ्री, इसका जवाब है Japan have developed computer games like Pokemon, Contra etcetera. दो ही कंप्यूटर गेम्स के नाम हैं, वो टीवी सीरियल के हैं। जो डोरेमोन है वो टीवी सीरियल है, लेकिन कंप्यूटर गेम ये दोनों हैं, पोकेमोन और कॉन्ट्रा। लास्ट क्वेश्चन है, what is Japan called? Japan क्या कहलाता है? तो उत्तर है Japan called the land of rising sun, full stop. ये क्वेश्चन आंसर हो गए। आइए हम लोग आगे Exercises करते हैं। यहाँ कह रहा है tick the correct correct answer section B में। Where does Shweta want to visit? Shweta कहाँ जाना चाहती थी? चाइना, जापान और नेपाल। तो आपको पता है जापान, इसके बगल में जो बॉक्स बना है हम लोग यहाँ टिक कर देंगे। ओके, सेकंड देखिए, which type of diet does a Japanese like to take? Japanese लोग किस तरह के खाद्य पदार्थ लेना चाहते हैं? डाइट माने भोजन। पुअर डाइट माने एकदम खराब खाना, रिच डाइट बहुत मतलब हेल्दी फूड, हेल्दी नहीं बहुत तेल घी मसाले वाले, या बैलेंस डाइट। तो आपको याद है बैलेंस डाइट वो लोग करना चाहते हैं या करते हैं, तो उसके बगल के बॉक्स में मैं टिक लगाना है। क्वेश्चन थ्री है number, which country is called the land of rising sun? इसका आंसर तो आप सबों को ज्ञात है कि म्यांमार, माने बर्मा जिसे पहले बोलते थे म्यांमार है, या कोरिया है या जापान है। आप बोलोगे जापान तो यहाँ टिक लगाएंगे। फोर नंबर में है what is the meaning of sayonara? Sayonara का अर्थ क्या है? गुड मॉर्निंग, गुड नाइट और गुड बाय। आप ही बताओ बच्चों। यस, इसका आंसर है गुड बाय, क्योंकि जब हम लोग किसी को बाय बोलते हैं उस समय सायोनारा बोलते हैं। सेक्शन सी में connect the pair of sentences using and और बट, या तो एंड से या बट, एंड माने और, बट माने लेकिन।
इन दोनों में से जो सुटेबल है उससे हम लोग को दो दो सेंटेंस माने इसको जोड़ना है पेयर को। जैसे श्वेता लाइक्स टेनिस, ठीक है, तो आपको एक बना दिया गया, दूसरा है Rita dislikes tennis. Shweta tennis पसंद करती है, टेनिस एक स्पोर्ट का नाम है, आपको मालूम है, और रीता टेनिस पसंद नहीं करती है। तो आपको इस एग्जाम्पल में एक बना के दिया हुआ है कि इसको इन दोनों सेंटेंस को जो अलग अलग दो सेंटेंस है इसको जोड़ के एक बनाना है, यानी दो फुल स्टॉप नहीं एक फुल स्टॉप होगा। तो बीच में हम उसे या तो एंड से जोड़ेंगे या बट से। तो देखिए क्या जुड़ता है, Shweta likes tennis but Rita dislike tennis. यहाँ चूँकि दोनों की भावनाएं विरोधी हैं, एक पसंद करती है एक नापसंद, यानी अपोजिट है दोनों के पसंद। तो जब ऐसी भावना होती है तो बट से जोड़ते हैं। तो यहाँ हो जाएगा Sita likes tennis, Sita tennis पसंद करती है लेकिन रीता डिसलाइक्स टेनिस, लेकिन रीता टेनिस पसंद नहीं करती है। अब आपको इसी तरह से जोड़ना है और यहाँ स्पेस दे दिया गया है, बुक में नहीं, इसे आप कॉपी में करोगे, लेकिन फिर भी मैं यहाँ बताती हूँ आपको। नंबर वन है सीता विजिट्स नेपाल, माने सीता नेपाल गई या और गोपाल विजिट्स म्यांमार। तो सीता नेपाल गई, गोपाल म्यांमार। तो यहाँ हम लोग लिखेंगे Sita visits Nepal, Sita visits Nepal but Gopal visits Myanmar, या and and Gopal visits Myanmar. Sita Nepal गई और गोपाल म्यांमार गया। My uncle goes to the U USA, यानी मेरे अंकल यूएसए गए, यूएसए यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। और नेक्स्ट है my father go does not go to the USA, मेरे पिता यूएसए नहीं गए। तो यहाँ विरोधी भावना वाली बात है, जैसे ये गया और ये नहीं गया। तो यहाँ हम लोग क्या जोड़ेंगे, my uncle goes to the USA but your father, my father नहीं your father है, but your father does not go to the USA. अब हम लोग इस कुछ रिडल्स दिए हुए हैं, इसको देखते हैं। Think and write. I am an island, मैं एक आइलैंड हूँ, द्वीप हूँ। I am in south of India, मैं भारत के दक्षिण में हूँ। I am a country, मैं एक देश हूँ। Who am आई, मैं कौन हूँ। इस पहेली में इसका उत्तर होगा श्रीलंका, क्योंकि भारत के दक्षिण में ये जो आइलैंड है वो श्रीलंका है।
नेक्स्ट देखिए I have many islands हमारे पास बहुत सारे आइलैंड या द्वीप है। I am known as the land of rising sun मैं लैंड ऑफ़ राइजिंग सन के नाम से भी जाना जाता हूँ। एम आई कौन हूँ मैं? आपको पता ही है ये कौन है? जापान। नेक्स्ट देखिए, आपको एक बनाने के लिए ही दे दिया गया है। तो चलिए हम लोग बनाते हैं now make a riddle आप एक रेडल बनाइए मतलब पहेली। I have Taj Mahal. I am a vast country मैं एक बहुत विशाल देश हूँ, मेरे यहाँ ताजमहल है। आप ही बताओ कौन है ये? इंडिया। हम लोग ने अपने देश के बारे में बनाया। तो who am I India. चलिए और एक बात कि यहाँ Ramu has gone to school and भी हो सकता है but I want to sleep but भी हो सकता है बच्चों। देखेंगे, तब तक हम लोग आगे चलते हैं। Listen and tell see the words sound see she sells sea shells sitting on the sea shore देखिए यहाँ पे सब का प्रोनाउंसिएशन उच्चारण जो है वो सी हो रहा है, लेकिन थोड़ा अलग अलग इस शी मने जो लड़की के लिए आता है, वह सेल्स मने बेच, बेचना, सी मने समुद्र, शेल्स, ये शेल्स ये सेल्स मने बेचना, लेकिन ये शेल्स मने सीप जो समुद्र के किनारे पाई जाती है। सिटिंग मने बैठा, बैठी हुई है ऑन the सी सी मने समुद्र और शोर मने समुद्र के किनारे, शोर मने समुद्र का किनारा, तट। तो इस तरह क्या हो गया, सबको मिला के हमने क्या बनाया, माने वह लड़की, इसका अर्थ क्या हुआ, वह लड़की सी शेल्स मतलब समुद्र में पाए जाने वाले सीपों को बेच रही है, बेच रही है बैठकर कहाँ, सी के तट पर, यानी समुद्र के किनारे। समुद्र के किनारे बैठी वह लड़की समुद्र में पाए जाने वाली सीपों को बेच रही है, बेचती है। तो इस तरह से सभी का प्रोनाउंसिएशन थोड़ा थोड़ा अलग है। तो इंस्ट्रक्शंस आपको इस तरह दिया जा रहा है कि रीड दिस सेंटेंस, ये आपका ग्रामर है, accurately, ask students to read this sentence speedily. और इस तरह से कहा जा रहा है कि आप इसको एकदम सही सही पढ़िए और तेज़ी से पढ़िए या पढ़ना सीखिए। Whenever the teacher will realise that the student is not able to distinguish S और एस एच। यहाँ पे क्या है देखिए आप, कहीं सिर्फ एस है, इस एस माने स, हिंदी का दंत स, ये वाला स, और एस एच माने तालव्य श। हाँ, तो यही अंतर करना है, कहाँ स होगा कहाँ श होगा साउंड्स। तो ये साउंड्स को आपको अलग अलग बताना है। He will support students to pronounce the words accurately, और इस तरह सही सही प्रोनाउंसिएशन करना है। जैसे यहाँ पे था सी सेल्स, सी शेल्स, है ना, यहाँ पे सी सेल्स ये थोड़ा देर से भी होगा, और सेल सी, ये सी है खाली, यहाँ शी है, she sells sea shells sitting on the sea shore. तो एस एच है जहाँ जहाँ, वहाँ एस तालव्य होगा प्रोनाउंसिएशन।
तो ये ग्रामर था आपका। लर्न द वर्ड्स, अब आपको कहा जा रहा है सीखिए शब्दों को। राइट सिमिलर साउंडिंग वर्ड्स, इसको होमोफोन्स बोलते हैं। सिमिलर मतलब ऐसे शब्दों को जो एक जैसा सुनने में लगे, जैसे यहाँ पे सब एक जैसे लग रहे थे सुनने में, इन्हें होमोफोन्स बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है। ऑफ द फॉलोइंग, यहाँ पे भी इसी तरह कुछ होमोफोन्स दिए हुए हैं। One is done for you, आपको एक बना दिया गया है। जैसे सी, ये सी माने होता है देखना और ये सी माने होता है समुद्र, <clears throat> लेकिन दोनों होमोफोन्स इसलिए हैं क्योंकि एक जैसे सुनने में लग रहे हैं, स्पेलिंग अलग है। सी सी, यहाँ दोनों दंत स से ही हो रहा है, सी, ये वाली सी। तो आपको इसी तरह से और बनाने कहा जा रहा है, जैसे होमोफोन्स, जैसे नो, इसको बोलते हैं नो, अगर हम ये नो लिखें तो भी नो, ठीक है। ये नो माने होता है जानना, जो के से होता है, यहाँ के साइलेंट है, ये नो और ये नो माने नहीं। सन माने सूरज और एस ओ एन सन माने बेटा। R O U R R माने हम लोगों का, हमारा, और H O U R R माने घंटा। तो ये सारे माने जो घंटे बीतते जाते हैं, इस तरह से ये सारे होमोफोन्स हैं जो एक जैसे सुनाई पड़ते हैं। आज यहीं पे, अब नेक्स्ट वीडियो मैं एक और बनाती हूँ जिसमें आपको ऑर्गेनिक कल्टीवेशन और ये पेज नंबर 49 और ये इनके बारे में बताती हूँ। Okay, thank you children.